हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं क्लास टेंथ का एग्जाम 2022 का एक वीवीआई क्वेश्चन, जो कि दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन एक न एक दो मार्क में परमानेंट रहता है और हर साल ये क्वेश्चन रहता है। शायद यहाँ पे रूट दो, रूट तीन या रूट पाँच, मतलब कुछ भी हो सकता है। तो आप जब सवाल बनाओगे तो यहाँ पे तीन दो का फर्क रहेगा, तो आप यहाँ पे रूट तीन रूट दो कर सकते हैं। इस टाइप का सवाल दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान तरीका से बताएंगे और इस टाइप से अगर आप बनाते हैं तो दो नंबर आपको परमानेंट बोर्ड एग्जाम दे देगा। पूरा परफेक्ट तरीका है। इस वीडियो में हम बता रहे हैं कि सिद्ध करें कि root 5 ek aprimey sankhya hai, इस क्वेश्चन को हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा एग्जाम में। आप यहाँ पे एक का आंसर लिख देना या जितना नंबर में रहेगा क्वेश्चन उतना का आंसर लिख के नीचा में लिखना, माना कि root 5 ek aprimey sankhya hai, क्योंकि इसको सिद्ध करना है तो कुछ भी मान सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे चुकी दे के रूट पाँच लिख देना, बराबर दे के, और परिमेय संख्या दोस्तों होता है पी बटा क्यू, तो लिख देंगे पी बटा क्यू। जस्ट बगल में दोस्तों आप यहाँ पे अच्छे से राइटिंग बना के लिख देना कि जहाँ पी एवं क्यू में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। देख सकते हैं इन दोनों में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। तो आगे यहाँ पे देखना है आपको, फिर आगे सेम लिख देना है यहाँ पे देख के कि रूट पाँच को रूट पाँच और ये जो पी बटा क्यू है तो क्यू इसमें भाग में है, बराबर के उस साइड भेजेंगे तो गुना में आ जाएगा। तो root P into root five into Q बराबर पी। इतना लिखने के बाद दोस्तों स्क्वायर कर देंगे, दोनों ओर वर्ग करने पर यहाँ पे लिख देंगे और दोनों ओर होल स्क्वायर के रूप में स्क्वायर चढ़ा देना है। स्क्वायर चढ़ाने के बाद आप गुना कर देना है, तो रूट पाँच का स्क्वायर तो पाँच होता है, पाँच लिख देना, और क्यू का स्क्वायर क्यू स्क्वायर हो जाएगा, बराबर पी का स्क्वायर जो है तो पी स्क्वायर हो जाएगा। इसको समीकरण फर्स्ट मान लेंगे। अब यहाँ पे चुकी लिख देना, फाइव है तो फाइव लिख देना, पी स्क्वायर को विभाजित करता है तो पी स्क्वायर के ये विभाजित करेगा फाइव कैसे, वो देखो अभी ये गुना में है, क्यू स्क्वायर को उस साइड जाएगा तो भाग में चला जाएगा, तो ये विभाजित कर देगा। तो यही क्या हो गया कि फाइव जो है पी स्क्वायर को क्या करता है, विभाजित करता है, तथा फाइव जो है पी को भी विभाजित करेगा, मतलब पी ठो रहेगा तो उसको भी विभाजित कर देगा।
अब P बराबर फिर कुछ मान लेंगे फाइव आर. फाइव आर इसलिए मानते हैं क्योंकि यहाँ पे root 5 है, सवाल में है root 5 को जो है एक अपरिमेय संख्या प्रूव करना है, इसलिए यहाँ पे P बराबर फाइव आर माने हैं। अगर रूट थ्री रहता तो थ्री आर मानते P बराबर, टू रूट टू रहता तो टू आर मानते। तो यहाँ पे फाइव है तो P बराबर फाइव आर कोष्ट में लिख देंगे माना, जहाँ आर जो है कोई पूर्णांक है, यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद समीकरण फर्स्ट जो है इसको यहाँ पे लाएंगे, तो समीकरण फर्स्ट से लिख देंगे। समीकरण फर्स्ट है फाइव क्यू स्क्वायर, तो फाइव क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर है तो फाइव आर यहाँ पे माने है पी का मान, तो फाइव आर स्क्वायर है तो होल स्क्वायर पड़ जाएगा। इसके बाद दोस्तों आगे में आएंगे तो फाइव का फाइव रहेगा, क्यू स्क्वायर का क्यू स्क्वायर बराबर है तो बराबर, और पूरा पे होल स्क्वायर है तो फाइव का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा और आर का स्क्वायर आर स्क्वायर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्यू स्क्वायर ये गुना में है, इससे रहेगा तो भाग में हो जाएगा, तो पच्चीस आर स्क्वायर बटा पाँच रहेगा तो काटेंगे तो पच्चीस पच्चीस, मतलब फाइव आर स्क्वायर आ जाएगा, ये क्यू स्क्वायर को क्यू स्क्वायर रह जाएगा। अब आप फिर लिख देंगे यहाँ पे, चूंकि फाइव क्यू स्क्वायर को क्या करता है, विभाजित करता है, तभी यहाँ पे देख सकते हैं फाइव जो है पी स्क्वायर को विभाजित करता था और अभी क्या कर रहा है फाइव क्यू स्क्वायर को विभाजित करता है, तथा फाइव जो है क्यू को भी विभाजित करेगा। जिस तरह यहाँ पे फाइव पी को भी विभाजित किया उसी तरह से क्यू को भी विभाजित करता है। इस प्रकार देखा जाएगा तो पी और क्यू में एक उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, पांच है। देखो क्यू को भी पांच विभाजित कर देगा और यहाँ पे पी को भी विभाजित करता है, तो दोनों में उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या आ जाता है, पांच, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी आ जाता है। तो यही लिखे है कि इस प्रकार P और Q में एक उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, Q है। तो यह हमारी मान्यता के विपरीत है, देख सकते हैं। एक बार P को वहां पे विभाजित किया, यहाँ पे Q को कर रहा है तो गलत है, P A P को काटना चाहिए। यहाँ पे P और Q दोनों को उभयनिष्ठ आ गया, इसलिए यह हमारी मान्यता का विपरीत है, मतलब गलत है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे root 5 एक जो है परिमेय संख्या नहीं है, क्योंकि गलत हो गया ना, विपरीत है ना, जो हम बोलते वो तो नहीं हो रहा है। तो इसीलिए लास्ट में जब यहाँ तक लिख देना तो लास्ट में क्वेश्चन को लिख देना इस तरह से आंसर में कि अतः root 5 ek aprimey sankhya hai, प्रूव्ड नीचा में लिख देना है कि यहाँ पे आके हम साबित कर चुके हैं। तो इस तरह से जो है आप इस सवाल को बना सकते हैं root 5 एक। तो इसको हम एक बार इधर क्रॉस करके मोबाइल को और आप स्क्रीनशॉट लेके इसको दो चार बार रिवाइज कर सकते हैं, या आप यहाँ पे पूरा देख सकते हैं, हम यहाँ पे पूरा दिखा देते हैं।
पूरा फिलहाल अच्छे से नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पे जो है मोबाइल हम पीछा कर देते हैं, अच्छा से उतार लेना है, इसको दो चार बार रिवाइज कर लेना है, तब जाके बन जाएगा ये सवाल। अब हम इसको वर्टिकल रूप में कर देते हैं कुछ इस तरह से। आप स्क्रीनशॉट जो है इसका ले सकते हैं। तो आई होप, मुझे आशा है आप समझ गए होंगे। तो करता हूँ वीडियो को समाप्त। आप रूट दो हो या रूट तीन हो या कुछ भी हो तो इस तरह से आप बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे रूट दो रहेगा तो p बराबर रूट दो रहेगा तो p बराबर टू आर मानना है, रूट थ्री रहेगा तो थ्री आर मान लेना है। इस तरह से आप मान के बना सकते हैं, कुछ भी रहे तो वही मान लेना। तो करता हूँ वीडियो को समाप्त, और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये।